तो welcome to the channel Indie Traveller. बाकी सब कैसा चल रहा है? होप सब कुछ सही चल रहा है। तो आज का जो ये वीडियो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज इसमें हम लोग एक चीज़ ऐसी डिस्कस करने वाले हैं जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो मुझे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि भाई हमें ना चार पाँच यूनिवर्सिटी से एडमिट आया है, कंडीशनल ऑफर लेटर आया, अभी हमें सिलेक्ट करना है, तो हम कैसे सिलेक्ट करें, कौन सी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करें। तो आपका ये जो कन्फ्यूजन है आप कैसे दूर कर सकते हैं, मैं ये वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आपको ये वीडियो एंड तक देखना है। इसमें मैं बताऊंगा कि आपको कैसे कंपैरिजन करना है यूनिवर्सिटीज़ के बीच में और कौन से कौन से ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जो आपको दिमाग में रखना है जब आप यूनिवर्सिटीज़ को कंपेयर करते हो, और जिससे आपको एक बेटर और परफेक्ट यूनिवर्सिटी मिल सकती है। मौसम वैसे बहुत अच्छा है, लेकिन आगे का डिस्कशन हम लोग अंदर जाके करेंगे। अगर आपके पास ऐसे दो तीन Universities है तो वो क्या तरीका है वो डिस्कस करते हैं सबसे पहले तो। तो let's say कि ऐसे कोई तीन चार Universities है जहाँ से आपको एडमिट आ चुका है, आपको कंफर्मेशन आ गया, आपको कंडीशनल ऑफर लेटर आया है और अनकंडीशनल आना बाकी है। तो अब जब आप उसको एक्सेप्ट करेंगे तो आपको अनकंडीशनल ऑफर लेटर आएगा। तो अगर अभी आप कंफ्यूजन में हो कि यार मुझे इतने इतने यूनिवर्सिटी से ऑफर आया है, अब मैं कैसे सिलेक्ट करूँ, तो मैं यूके के Universities का नाम तो नहीं लूंगा कि अगर आपको ये ये यूनिवर्सिटी मिली है तो आपको ये ये सिलेक्ट करनी है। I don't think that's gonna work. अगर आपको तीन चार Universities में कंफ्यूजन है और आप ये सोच रहे हो कि यार अब मैं कौन सी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करूँ जिससे मुझे जॉब मिलना भी ईजी हो जाएगा और यूनिवर्सिटी की रेपुटेशन भी ज़्यादा होनी चाहिए, कोर्स भी अच्छा होना चाहिए, you know पढ़ाई वगैरह सारी चीज़ें, एनवायरनमेंट, यूनिवर्सिटी। सबसे पहले तो आपको यूनिवर्सिटी की रैंकिंग चेक करनी है। बहुत सिंपल चीज़ है, देखिए आपको भी पता है, मुझे भी पता है, क्यू एस वर्ल्ड रैंकिंग हर साल निकलती है। आपको वेबसाइट पे जाना है क्यू एस वर्ल्ड रैंकिंग के, वहाँ पे जाके आपको चेक करना है कि आपकी जो यूनिवर्सिटी है उसकी रैंकिंग क्या है। सबसे पहले तो तीन चार यूनिवर्सिटी की रैंकिंग क्या है वो नोट डाउन कर लो। उसके बाद आपको लिखना है कि ये यूनिवर्सिटी का ये रैंक है। Ranking is not the only thing that you should check, but उसके साथ साथ आपको और क्या चीज़ें चेक करनी है। सेकेंड चीज़ जो आपको करनी है वो है आपका कोर्स। Let's say अगर आपने मैकेट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, मैनेजमेंट कोई सा भी कोर्स लिया हो, ठीक है, तो आपको देखना है कि यार मेरा जो कोर्स है इन Universities में इसकी रैंकिंग क्या है। अब आपको सर्च करना है कि ये जो आपका कोर्स है वो यूके की Universities में इसकी रैंकिंग क्या है। गूगल पे सर्च कर लो, आपको मिल जाएगा। ये भी आपको लिखना है। पहले लिखा आपने यूनिवर्सिटी की रैंकिंग, फिर लिखा आपने कोर्स की रैंकिंग। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको इन Universities की वेबसाइट पे जाना है। आपकी जो तीन चार Universities हैं उनके एक एक करके वेबसाइट पे जाओ, आपका कोर्स सर्च करो, देखो कि उसके जो मॉड्यूल्स है, तो कि इसमें फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकंड सेमेस्टर में कौन से कौन से मॉड्यूल्स, मॉड्यूल्स मतलब कौन से कौन से सब्जेक्ट्स हैं, उस सब्जेक्ट के नीचे जो क्या क्या पढ़ाने वाले हैं और वो आपको हेल्प करेगा या नहीं करेगा जो आपने अंडरग्रेड में किया है। ये इंपॉर्टेंट स्टेप है चेक करना कि अगर उसको आपने अंडरग्रेड में पढ़ा है तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। सेकंड, क्या वो चीज़ बूमिंग है, क्या उस चीज़ की स्कोप है, क्या उस चीज़ से आपको जॉब मिल सकता है, वो चेक करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए मॉड्यूल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in terms of choosing your university और कोर्स, ठीक है। तो मॉड्यूल्स देखो क्या क्या है वो देखो, उसके अंदर उसके डिस्क्रिप्शन देखो और आपको वो पसंद आ रहा है कि नहीं वो देखो। उसके बाद आप जॉब्स भी चेक कर सकते हो, उसके रिलेटेड आपको जॉब्स मिल रहे हैं कि नहीं। ये सारे यूनिवर्सिटी के वेबसाइट के साथ करना है आपको सेम थिंग, उनके वेबसाइट पे जा जाके सर्च करना है मॉड्यूल, आपका कोर्स और फिर उसके अंदर डिस्क्रिप्शन क्या है।
आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जो ये एडमिट आया है जिन यूनिवर्सिटीज से, कोर्स तो आपका ऑब्वियसली सेम रहेगा, लेकिन आपको ये चेक करना है कि मॉड्यूल्स कहाँ पे अलग अलग है, क्योंकि सारे Universities में सेम कोर्स में मॉड्यूल्स अलग अलग होंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको मॉड्यूल्स चेक करना है, इसीलिए मैं मॉड्यूल्स पे एम्फोसिस कर रहा हूँ ताकि जो मॉड्यूल्स आपको बेटर लगे और जिसका स्कोप ज़्यादा वो आप सिलेक्ट करें। उसके बाद फोर्थ चीज़ जो आपको करनी है वो है कि आपको इन Universities के वेबसाइट पे जाके देखना है और इसके रिव्यूज़ भी चेक करना है कि कितने लोगों को यहाँ से जॉब मिला। उनके जॉब पोर्टल्स देखो कि वो कि वो जो यूनिवर्सिटी है वो जॉब्स के लिए क्या करती है, वो स्टूडेंट्स को कैसे हेल्प करती है। मोस्टली सारे Universities के खुद के जॉब पोर्टल्स होते हैं या वो किसी जॉब पोर्टल से अफिलिएटेड होते हैं। तो आपको ये चेक करना है कि इन Universities में जहाँ से आपको एडमिट आया है उसमें से आपको जॉब पर्सपेक्टिव कहाँ पे ज़्यादा बेटर लग रहा है, कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी है जो जॉब्स पे भी फोकस कर रही है कोर्स खत्म होने के बाद। ये आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। फिफ्थ और लास्ट चीज़ है यूनिवर्सिटी का infrastructure related to your course. अब आप जो भी कोर्स सिलेक्ट कर रहे हो आपके यूनिवर्सिटी में उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, जो भी यूनिवर्सिटी आप चेक कर रहे हो तीन चारों यूनिवर्सिटी में सबसे बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर किस यूनिवर्सिटी का है, not in terms of building कैसी है बट आपके कोर्स के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप रोबोटिक्स का कोर्स कर रहे हो तो अगर उनके पास रोबोटिक्स की अच्छी लेबोरेटरी नहीं है, अच्छी यानी वेल इक्विप्ड अगर लेबोरेटरी नहीं है, सारे इक्विपमेंट्स नहीं है, सारी चीज़ें नहीं है, तो आपका लॉस होगा क्योंकि आप ज़्यादा चीज़ें नहीं सीख पाओगे। ठीक है, तो आपको ये देखना है कि क्या उस यूनिवर्सिटी में इंफ्रास्ट्रक्चर आपके कोर्स रिलेटेड अच्छा है या नहीं। ये सारे Universities में देखो और फिर इन पांचों चीज़ों को रिव्यू करो, जो आपने लिख के रखा है उसको रिव्यू करो। पहला यूनिवर्सिटी रैंकिंग, फिर कोर्स रैंकिंग, फिर उसके बाद मॉड्यूल्स आपको चेक करना है, फोर्थ आपको चेक करना है कि यूनिवर्सिटी का जॉब का स्टेटस क्या है, फिफ्थ आपको इंफ्रास्ट्रक्चर आपके कोर्स के लिए यूनिवर्सिटी में कैसा है ये चेक करना। ये पांच चीज़ें अगर आपने चेक कर ली ना तो आपको खुद आइडिया आ जाएगा, आपको मुझे या किसी और को पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भाई यूनिवर्सिटी कौन सी सिलेक्ट करूं, मुझे तो समझ नहीं आ रहा, शायद आप बता दो। ये आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आप पांच चीज़ें देख लो, थोड़ी research आप खुद करो ताकि आपको भी सेटिस्फैक्शन मिलेगा। ठीक है, ये पांच चीज़ें करो, आपको खुद आइडिया लग जाएगा कि भाई कौन सी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करनी है या कौन सी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट नहीं करनी है। क्योंकि आजकल क्या होता है, मार्केटिंग सेल्स टीम इतनी अच्छी हो गई Universities की, वो ज़बरदस्ती बोस्ट करती है कि भाई ये अच्छा है, ये बेटर है, ये बेस्ट है। सारी Universities अपने आप को नंबर वन बुलाती है, देखो ऐसे देखा जाए तो। पर अगर आप ये पांच स्टेप्स के थ्रू जाओगे तो I think आपको बहुत ईजी हो जाएगा यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करना, और जो भी आगे की प्रोसेस रहेगी वो भी स्ट्रेस फ्री रहेगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ Indie Traveller चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर आपको कोई भी क्वेरी है किसी चीज़ से भी रिलेटेड, यूके आने से रिलेटेड, कहीं कुछ अप्लाई करने से रिलेटेड, तो आप मुझे instagram पे जाके डीएम कर सकते हो। मैं वहाँ पे ज़्यादा एक्टिव हूँ तो मैं आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई कर सकता हूँ। तो सी यू नेक्स्ट टाइम.